सो गाइस, क्या आप लोग भी जो glowroad का वॉलेट बैलेंस है इसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना चाहते हो? आप लोग को नहीं पता कि आप लोग किस तरह से इस glowroad के वॉलेट बैलेंस को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर पाओ, या फिर आप लोग जानना चाहते हो कि भाई इस glowroad का जो वॉलेट बैलेंस है इस बैलेंस का यूज क्या है, हम लोग किस तरह से उसको विड्रॉ कर सकते हैं। तो आज मैं आप सभी लोग को बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरह से glowroad का जो वॉलेट बैलेंस है उसको विड्रॉ कर सकते हो, किस तरह से उसको ट्रांसफर कर सकते हो एंड किस तरह से इसको यूज कर सकते हो, कहाँ यूज आएगा, यूज आएगा कि नहीं आएगा, कंप्लीट डिटेल आज मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। मेरे पास भी अच्छा खासा बैलेंस पड़ा हुआ है glowroad के वॉलेट बैलेंस में, तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा लाइव। तो अगर आप लोग glowroad का जो वॉलेट बैलेंस है इसको ट्रांसफर करना जानना चाहते हो, कैसे क्या करना है जानना है, तो बस इस वीडियो को आप लोग एंड तक वॉच करना। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को मेक श्योर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यार हम लोग glowroad एप्लीकेशन के अंदर आ चुके हैं। अब जैसे आप लोग यहाँ पर आओगे, आप लोग को वही my account पे आना है, फिर आप लोग का जो वॉलेट रहेगा ना ये आप सभी लोग को ऊपर ही दिख जाएगा। आप लोग क्लिक करते हो तो आप लोग देख सकते हो कि मेरे पास अभी पचास रुपए मेरे वॉलेट बैलेंस में पड़े हुए हैं। एंड इससे पहले अब मेरे पास काफ़ी और अमाउंट था जो यहाँ पर मेरे पास से अभी चला गया है। अब वो कहाँ मैंने यूज़ किया, कैसे किया, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो देखो यहाँ पे मेरे पास पचास रुपये पड़ा हुआ है बैलेंस में, उसके बाद नीचे लिखा हुआ है offers offer for you fifty rupees expires on, ठीक है। ये जो मेरे फिफ्टी रुपीज़ है ये एक्सपायर होगा ट्वेंटी एट अक्टूबर को, ठीक है। ट्वेंटी एट अक्टूबर को मेरे पचास पे एक्सपायर हो जाएंगे। अभी एक्सपायर का क्या सीन है हम लोग अभी इसको भी देखेंगे। सबसे पहले तो हम लोग ये जानते हैं कि इसका आखिरकार यूज़ कहाँ पे है, क्योंकि अगर हम लोग कहीं बैक आते हैं तो हम लोग कहीं पर यहाँ पे विड्रॉ का ऑप्शन नहीं दिखता है, या फिर कहीं अगर हम लोग उसको यूज़ करना चाहें तो हम लोग यूज़ भी नहीं कर सकते। तो यूज़ इसका है, अब कैसे वो बताता हूँ। तो सबसे पहले तो हम लोग ये देखते हैं कि भाई क्या इस बैंक इस वॉलेट बैलेंस को हम लोग अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। हम लोग वॉलेट पे आते हैं, फिर यहाँ पे ऊपर एक ऑप्शन दिख रहा है एफ एंड क्यू का, आप लोगों को उसके ऊपर क्लिक करना है। एफ एंड क्यू का मतलब है फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चन, ठीक है। हम लोग यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है can I transfer my glowroad wallet balance to my bank account. अगर हम लोग उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो क्लियरली यहाँ पे लिखा हुआ है कि no, glowroad wallet balance can not be transfer to your bank account. मतलब कि आप लोग glowroad का जो वॉलेट बैलेंस है इसको अपने बैंक अकाउंट में नहीं ट्रांसफर कर सकते। तो यहाँ पर आपका एक डाउट क्लियर हो गया कि आपका जो पैसा है ये आपके बैंक में नहीं जाएगा। लेकिन नहीं जाएगा तो क्या ये हमारा जो पैसा है ये कहीं यूज हो सकता है? तो हाँ, इस पैसे का आप लोग यूज कर सकते हो। अब यूज कैसे करोगे? देखो यहाँ पर आप लोग काफी सारे प्रोडक्ट मिल जाते हैं। आप लोग बेसिकली यहाँ पर आप लोग एक दो glowroad तो पहली बात तो ये अमेज़न की तरफ से आता है, शॉपिंग का ही प्लेटफॉर्म है। ज़्यादातर यहाँ पे लोग कपड़े वगैरह खरीदते हैं, ठीक है। आप लोग यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स मिल जाते हैं, वो भी परचेज कर सकते हो। अब मान लीजिए कि आप लोग कोई भी एक प्रोडक्ट पसंद आया, आप लोग को उसको ऑर्डर करना है। हम मान लेते हैं कि ये वो टी शर्ट है, ठीक है। आपको ये टी शर्ट ऑर्डर करनी है तो आप लोगों ने क्या किया, सेल में है, वन हंड्रेड नाइन रुपीज़ का इसका प्राइस है। हम लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद बाय now का ऑप्शन दिख रहा है, आप लोग को बाय now के ऑप्शन पे क्लिक करना है। साइज वगैरह सेलेक्ट अगर अपने जो जो ऑर्डर करना है वो आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करो। अब उसके बाद जो पेमेंट का पेज आएगा ना, देखो नॉर्मल मोबाइल नंबर आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद आप लोग कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद जो पेमेंट का पेज आएगा ना, तो यहाँ पर आप लोग का जो glowroad का वॉलेट बैलेंस है वो यहाँ पर यूज होने वाला है। अगर यार यहाँ पर आप लोग अब कैश ऑन डिलीवरी, अगर हम लोग जी पे यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं गूगल पे, ठीक है, तो देखो गाइस हमारा जो ये टोटल डिस्काउंट हमको मिल रहा है ना थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़ का मिल रहा है। मतलब कि अगर आप लोग कोई ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, मतलब शॉपिंग करते हो, यहाँ पर शॉपिंग करके उसका प्रीपेड पेमेंट करते हो, मतलब कि पहले ही पेमेंट करते हो, सीओडी नहीं सेलेक्ट करते हो, तो आप लोग का जो glowroad का वॉलेट बैलेंस है करीबन पाँच परसेंट से यूज होता है। अब वहीं पर हम लोग कोई और एक काम करते हैं, हम लोग कोई और यहाँ पे क्लोज एक बार सेलेक्ट करके आप लोग को दिखाते हैं फिर से। जैसे कि मान लीजिए यही हम लोग सेलेक्ट करते हैं, बाय पे क्लिक करते हैं, ठीक है। आप लोग कोई भी जो जो भी आपको ऑर्डर करना है नॉर्मल तरीके से आप लोग सेलेक्ट करो। सेलेक्ट करने में जो जो चीज़ें आप लोग को चाहिए, ठीक है, आप लोगों ने सेलेक्ट करी, जैसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। उसके बाद आप लोग कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद आपका पेमेंट का पेज यहाँ पर आ जाएगा। मेरा वन एट्टी रुपीज़ का सब कुछ बन चुका है। हम लोग कंटिन्यू करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, गूगल पे या फोन पे कुछ सेलेक्ट करते हैं। देखो हमारा टोटल डिस्काउंट मिल रहा है करीबन नौ रुपए का। जो नौ रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है ये हमारे वॉलेट बैलेंस से ही, जो हमारा वॉलेट का बैलेंस था glowroad का, उससे मिल रहा है। अगर हमारे पास वो ना होता तो हमको नौ रुपए का डिस्काउंट ही ना मिलता। करीबन पांच परसेंट के आसपास डिस्काउंट आप लोगों को मिलता है। पांच परसेंट के हिसाब से करीबन नौ रुपए बनता है। लेकिन अगर आप लोग यहाँ पर ग्लो, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है पांच परसेंट वॉलेट डिस्काउंट। अगर आप लोग प्लेटिनम मेंबर हो, अगर आप लोगों ने प्लेटिनम का यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेके रखा है, तो आपको जो वॉलेट बैलेंस है उसका सात परसेंट आपका यहाँ पे वॉलेट से यूज हो जाएगा। मतलब जो वॉलेट में पैसा पड़ा हुआ है उसका सात परसेंट यूज हो जाएगा। अगर आप लोग यहाँ पे बाई चांस अगर आप लोग यहाँ पे इनके प्लेटिनम मेंबर हो तो एंड मतलब ये एक्स्ट्रा नौ परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। अदरवाइज आप लोग को नौ ही रुपए का यहाँ पे डिस्काउंट मिल रहा है, आप लोग दे सकते हो। तो ये आप लोग का यहाँ पे यूज होगा। टोटली अगर आप लोग ये चाहो कि पूरा का पूरा अमाउंट यूज कर लो तो पूरा अमाउंट आप लोग का नहीं यूज होगा, आप लोग का एक परसेंटेज में ही आपका ये अमाउंट जो रहेगा यहाँ पे यूज होगा। तो ये चीज ध्यान रखो। अब ये कमाना कैसे है, हम लोग कमाने के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पे डेली रिवॉर्ड्स आप लोग को मिल जाते हैं, ठीक है। आप लोग डेली रिवॉर्ड्स में आते हो तो आप लोग को डेली टास्क मिल जाते हैं। आप लोग सौ रुपए, दो सौ रुपए, तीन सौ रुपए, मतलब कि डेली के आप लोग दो सौ तीन सौ रुपए इतना अर्न कर सकते हो। या फिर मैं अगर कहूँ अगर आप लोग रेफर कर सकते हो ना, और डेली के आप लोग तीन तीन हजार रुपए वॉलेट बैलेंस में अर्न कर सकते हो। उनके वॉलेट बैलेंस में जो वॉलेट बैलेंस होता है ना, तीन तीन हजार रुपए कमा सकते हो। एंड अगर पांच परसेंट भी अगर आप लोग डेली दस हजार का कोई सामान ऑर्डर कर रहे हो किसी और के लिए, पांच परसेंट भी अगर उसमें आप लोगों का ये अमाउंट यूज हो रहा है तो पांच सौ रुपए का आपको डिस्काउंट मिल रहा है। वो पांच सौ रुपए आपके ही बचेंगे। तो पांच परसेंट का तो फायदा होना ही होना है आप लोग को, उसकी टेंशन नहीं लेनी। पांच परसेंट आपका यूज होगा, लेकिन पूरी तरह से नहीं यूज होगा अगर आप लोग एफ एंड क्यू में आते हो, ठीक है। तो इन्होंने भी यहाँ पे ये मेंशन किया हुआ है कि you can use glowroad wallet balance for buying products on glowroad और for joining any specific contest which requires you to spend wallet money to join, ठीक है। कोई कॉन्टेस्ट वगैरह आता है तो उसमें भी स्पेंड कर सकते हो, लेकिन वो ज्यादा नहीं आता है। लेकिन टोटली अगर हम लोग देखें तो जो ऑर्डर प्लेस करते हो उसमें कुछ परसेंट के हिसाब से यूज होता है। देखो यहाँ पे ये भी क्लियरली मेंशन किया गया है, ये कहना है use glowroad wallet balance for placing COD orders, तो लिखा है no, glowroad wallet balance can can only be use for placing prepaid orders. जो प्रीपेड ऑर्डर्स होते हैं उन्हीं में यूज होता है। एंड कैसे आप लोग अर्न कर सकते हो, तो यहाँ पे लिखा है you can earn glowroad wallet money through you various features and contest, keep looking for contest announcement. जो कंटेस्ट आते हैं उसमें ज्वाइन करके कमा सकते हो, ठीक है। यहाँ पे कहना है use entire balance in the single order, तो यहाँ पे लिखा है no there is a limit on glowroad wallet balance और use on your orders you can use up to seven percent cart value from a wallet balance if your You are a platinum member, otherwise you can use up to five percent of the cart value, मतलब कि पाँच परसेंट यूज कर सकते हो प्लेटिनम मेंबर हो, सात परसेंट जो मैंने आप लोगों को पहले बताया है। और वैलिडिटी की बात करें सात से लेकर नब्बे दिन के आप लोगों को glowroad, जो glowroad में वॉलेट बैलेंस कमाते हो सात से लेकर नब्बे दिन की वैलिडिटी मिलती है। उसके बाद ये पैसा एक्सपायर हो जाता है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि मेरा कितना सारा अमाउंट जो है यहाँ पे एक्सपायर हुआ है, मैंने कमाया है फिर ये एक्सपायर हो गया है, मतलब कि यहाँ से कटता चला गया है। तो आप लोग मेरे ख्याल से समझ गए होंगे कि भाई किस तरह से आप लोग को ट्रांसफर करना है, क्या यूज है क्या नहीं है, इसके बारे में आप लोग समझ गए होंगे कि इससे पहले मैंने glowroad से पैसे कैसे कमाए इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी। बहुत सारे लोग कमेंट आए थे कि भाई पैसा हमारे वॉलेट में है, इसको कैसे निकालें। तो मेरे ख्याल से आप लोग क्लियर हो गया होगा। कहीं पर कोई डाउट लगे कमेंट सेक्शन में उससे पूछ सकते हो। बाकी अभी हम लोग कोई और अर्निंग वीडियो में मिलेंगे, ठीक है। कोई और क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं जरूर कोशिश करूंगा कि आप लोगों को उस क्वेश्चन का आंसर दे सकूं वीडियो के थ्रू, या फिर आप लोगों को लाइव बता सकूं सब कुछ। तो भाई बहुत अच्छी बात है। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को मेक श्योर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पर हम लोग वीडियो को एंड कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।